Good morning friends, welcome to the Allusion. मैं जीवन सर आज आपके लिए लेकर आया हूँ साप्ताहिक प्रश्नोत्तरी जो सामाजिक विज्ञान से जुड़े हुए हैं और इसमें आपको मिलेंगे 20 प्रश्न उत्तर। तो पहला देखते हैं, भारत में शीत ऋतु में वर्षा होती है। हाँ होती है, आप देखे होंगे ठंडे के दिनों में कभी-कभी बारिश हो जाती है। तो इसे क्या कहा जाता है और किस तौर पर? स्थानीय तौर पर। स्थानीय तौर पर का मतलब है कि लोकल भाषा में क्या कहा जाता है। तो इसे ऑप्शन देखिए आप, महावट, कालबैसाखी, आम्रवर्षा या सभी। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर सही उत्तर होगा महावट। भारत में शीत ऋतु में वर्षा होती है तो उसे स्थानीय तौर पर महावत कहा जाता है, महावट। अगला क्वेश्चन है, काल बैसाखी किस राज्य में बहने वाली गर्म हवा को कहते हैं? जैसे लू चलता है ना उत्तर भारत में, झारखंड में लू चलता है और भी कई राज्यों में लू चलता है, तो उसी तरह का एक राज्य है जहाँ पर बैसाख महीने में गर्म हवा लू की तरह चलती है। तो ये कौन सा राज्य में है, आपको यही बताना है। पहला झारखंड, दूसरा बिहार, तीसरा पश्चिम बंगाल, चौथा उड़ीसा। तो आप इस ऑप्शन को आप ध्यान से देखें तो बंगाल में, पश्चिम बंगाल में एक त्यौहार मनाया जाता है, ठीक है, और उसका नाम होता है फर्स्ट बैसाख। जैसे हम लोग नया ईयर एक जनवरी को मनाते हैं ना, उसी तरह पश्चिम बंगाल में एक जनवरी को, एक पहला बैसाख को नया साल मनाया जाता है। और उसी बैसाख मास में पश्चिम बंगाल में गर्म हवा चलती है, इसको पश्चिम काल बैसाखी कहा जाता है। काल मीन्स होता है मौत, और बैसाख महीने में ये मौत को लेकर के आती है, इससे कई लोग मर जाते हैं। अगला है, उत्तर भारत में धूल भरी गर्म एवं शुष्क पवनों को क्या कहते हैं? उत्तर भारत में तो आपको पता है उत्तर भारत में, उत्तर भारत में कौन कौन से राज्य आ जाते हैं। अब देखिए उत्तर प्रदेश हो गया, झारखंड हो गया, बिहार हो गया, कई सारे और भी राज्य हैं। तो आप देखेंगे कि पूरा धूल उड़ता है गर्मी के दिन में, हवा शुष्क मतलब हाथ पैर फट जाता है, चेहरे में चरचराहट आ जाती है, अजीब टाइप का लगता है। तो इसे कहते हैं लू। अब हम थोड़ा चिनूक और हरिकेन और लू, लू तो आप जान गए ये भारत का है, चिनूक और हरिकेन को देख लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ देखिए आप, पर्वतीय ढाल के सहारे चलने वाली गर्म व शुष्क हवा, यह भी एक शुष्क हवा है, यानी यह भी लू है जो संयुक्त राज्य अमेरिका में चलती है, यानी चिनूक जो है संयुक्त राज्य अमेरिका में चलती है। तो आप इसे इस तरह भी याद रख सकते हैं, जो चिनूक हेलीकॉप्टर है, चिनूक एक हेलीकॉप्टर है, वो आर्मी के लिए ले जाने के काम में आता, सामान को ढोने में, बम बरसाने में। तो चिनूक हेलीकॉप्टर जो है, आप देखेंगे चिनूक हेलीकॉप्टर एक केले जैसी आकृति है, आपको एक केला जैसा लगेगा।
और यह संयुक्त राज्य अमेरिका में बना हुआ है और यह पवन रॉकी पर्वत की पूर्वी ढाल में कोलोराडो से उत्तर में कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया तक चलती है। इस हवा का औसत तापक्रम 40 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। आगे बढ़ते हैं। जब किसी तूफान की अधिकतम गति चौहत्तर मील प्रति घंटा होती है तो उसे हरिकेन कहा जाता है, है ना। कितना? चौहत्तर मील प्रति घंटा। हरिकेन की तीव्रता को सेफिर Saffir Simpson hurricane wind scale से मापा जाता है। इस स्केल में हवा की अधिकतम टिकाऊ गति के आधार पर हरिकेनों को निम्नलिखित पांच श्रेणियों में विभक्त किया गया है। पहला श्रेणी वन, चौहत्तर से पंचानवे मील प्रति घंटा। श्रेणी टू, छियानवे से 110 मील प्रति घंटा, आप किलोमीटर में बगल में लिखा हुआ देख सकते हैं आप। श्रेणी तीन, 111 मील से लेकर के एक सौ उनतीस मील प्रति घंटा। और श्रेणी चार, 130 से एक सौ छप्पन मील प्रति घंटा। और पांचवी श्रेणी एक सौ सत्तावन मील प्रति घंटा। आप देख लीजिए ये बहुत ज़्यादा स्पीड हो गया, दो सौ तिरपन तिरपन किलोमीटर प्रति घंटा। तो मैंने यहाँ पर प्रयास किया है कि कुछ यदि डिटेल ज़्यादा दे दिया जाए तो आपको ऑप्शन के अलावा कुछ एक्स्ट्रा भी सीखने को मिलेगा। तो आप वीडियो को पूरा देखेंगे और आपको और भी कई चीज़ सीखने मिलेगा, और सीखा हुआ ज्ञान कभी भी बेकार नहीं जाता है। तो आप वीडियो को स्किप करना छोड़ दीजिए। अब स्किप करेंगे तो आपका इम्पोर्टेंट चीज़ छूट छोड़ सकता है। तो आप छूट, आपको यदि तैयारी करना है तो छोड़ छोड़ के करिएगा तो फिर कहीं का नहीं रहिएगा। तो इसलिए बढ़िया से इसको ध्यान से समझते हुए पढ़िए। अगला देखते हैं, ग्रीष्म ऋतु के अंत में कर्नाटक एवं केरल में, ये दो राज्य हैं, ये कर्नाटक है पश्चिमी तट में और केरल है पूर्वी तट में है। तो आप देखेंगे कि मानसूनी वर्षा के कारण आम जल्दी पक जाते हैं, इसे क्या कहा जाता है? तो आम जल्दी पकते हैं इसे कहा जाता है आम्र वर्षा या पाक वर्षा या दोनों कहा जाता है या इनमें से कोई नहीं। तो इसे कहा जाता है आम्र वर्षा। आप देखेंगे कि आम्र एक तत्सम शब्द है जो कि संस्कृत भाषा से लिया गया है और आम्र का मतलब होता है आम, तो आम से जुड़ा हुआ है, तो आप इस तरह याद रख लीजिए। अगला है, उत्तर भारत में ग्रीष्म ऋतु का आगमन कब होता है? तो उत्तर भारत में ग्रीष्म ऋतु का आगमन मार्च में होता है। अगला है, विश्व में सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? तो दोस्तों सबसे पहले था चेरापूंजी, जो कि अब बदल चुका है और कुछ सालों पहले ये बदल चुका है। यहाँ पर देखेंगे चेरापूंजी एक स्थान है, बिल्कुल है। मेघालय कोई स्थान नहीं, एक राज्य है। मासिनराम एक स्थान है। असम एक स्थान है, राज्य है। तो दो ऑप्शन तो ऐसे ही चला गया, मेघालय और असम। जब राज्य पूछा जाता तब आप मेघालय और असम लेते हैं, आपको स्थान पूछा गया तो वह स्थान है मासिनराम। अब हम मासिनराम के बारे में कुछ डिटेल से जानते हैं।
मासिनराम में कितनी सेंटीमीटर वर्षा होती है? अब ये देख लीजिए, हमारे इलाके में कितनी होती है? 110, 120, 130, 140। लेकिन मासिनराम की देखिए, दुनिया में सबसे ज़्यादा नमी वाले जगह के तौर पर Guinness book of world records में भारत के मेघालय राज्य के मासिनराम का नाम दर्ज है। यहाँ बंगाल खाड़ी की वजह से काफ़ी ज़्यादा नमी है और चौदह सौ इक्यानवे मीटर की ऊंचाई वाले खासी पहाड़ियों की बदौलत यह नमी संघनित भी हो जाती है। यहाँ औसतन वार्षिक वर्षा ग्यारह हजार आठ सौ इकहत्तर मिलीमीटर होती है। आप देख लीजिए, अगर मोटा मोटी देखें तो एक हज़ार मिलीमीटर पर मंथ होती है, बहुत ज़्यादा बारिश हुआ। अगला है प्रशांत महासागर की गर्म जलधारा को क्या कहते हैं? तो प्रशांत महासागर की गर्म जलधारा को अल नीनो कहते हैं, जो कि पेरू के तट से बहता है और जब यह बहता है ना तो उस इलाके में मछलियाँ मर जाती हैं और ये लगभग क्रिसमस के समय से गुजरता है। क्रिसमस जब आता है ना, हर दो से चार साल के दौरान में गुजरता है, ये नहीं कि हर साल। ये गर्म जलधारा है। तो अब इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। इसका सही आंसर है अल नीनो। उष्ण कटिबंधीय प्रशांत के प्रशांत महासागर यहाँ पर भूमध्य क्षेत्र के समुद्र के तापमान और वायुमंडलीय परिस्थितियों में आए बदलाव के लिए उत्तरदायी समुद्री घटना को अल नीनो कहा जाता है। ये क्या है? ये एक समुद्र का तापमान और वायुमंडलीय परिस्थिति में बदलाव जब आता है उससे एक गर्म जलधारा निकलती है और यह दक्षिण अमेरिका के पश्चिमी तट पर स्थित इक्वाडोर और पेरू देशों के तटीय समुद्री जलों में कुछ सालों के अंतराल पर घटित होती है। परिणाम स्वरूप समुद्र के जल का तापमान अधिक हो जाता है और इसका विस्तार तीन डिग्री दक्षिण से अठारह डिग्री दक्षिण अक्षांश तक फैलता है और इससे कई सारी मछलियाँ मर जाती हैं। हिंद महासागर की गर्म जलधारा को क्या कहते हैं? तो देखिए, अल नीनो हो गया प्रशांत महासागर की जल और अगलूहास जो है ये हिंद महासागर की गर्म जलधारा है। अगला देखते हैं अगलूहास, तो इसको एगुलस भी लिखा है लेकिन ये अगलूहास है। दक्षिण पश्चिमी हिंद महासागर, हिंद महासागर भारत के नीचे में दक्षिण में एक पश्चिमी सीमा धारा है। ये अफ्रीका के पूर्वी तट से 27 डिग्री दक्षिण से 40 डिग्री दक्षिण तक बहती है। यह एक संकीर्ण, तेज और शक्तिशाली धारा है। यह भी कहा जाता है कि अगलुहास विश्व की पश्चिमी सीमा धाराओं में सबसे बड़ी धारा है। ये गर्म जलधारा भी है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर भारत में शीत ऋतु का आरंभ किस महीने में होता है? तो ये हमारा देख लीजिए अक्टूबर, सितंबर, नवंबर, दिसंबर है, तो ये नवंबर महीने में होता है।
अलिनीनो स्पेनिश भाषा का शब्द है जिसका क्या अर्थ होता है? तो पहला क्वेश्चन ये हो सकता है कि अलिनीनो किस भाषा का शब्द है। तो देखिए मैंने ऐसा सेटिंग किया है कि आपको एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चन मिले, तो आपके पास ऑप्शन है बच्चा, जवान, बूढ़ा, सभी। तो इसका सही अर्थ होता है बच्चा, यानी ये लगभग ये जो अलिनीनो है ना, ये अलिनीनो क्रिसमस के समय में आता है और क्रिसमस में हम सभी जानते हैं जीसस क्रिस्ट का जन्म दिवस मनाया जाता है, तो वो बच्चा होते हैं। अगला है, पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण उत्पन्न आभासी बल को कौन सा बल कहते हैं? तो ये घूर्णन बल तो है नहीं, ये आभासी बल के बाद घूर्णन बल मतलब पृथ्वी घूम रही है। गुरुत्वाकर्षण यदि कोई चीज़ हम ऊपर उछालते हैं तो वो धरती की ओर आकर्षित होता है, केंद्र की ओर। विक्षेपित बल मतलब मुड़ जाना, दाएं मुड़े या बाएं मुड़े, और इसे कहते हैं हम कोरियालिस बल। तो हमारा सही उत्तर है कोरियालिस बल। अब कोरियालिस बल के कारण पृथ्वी की आभासी गति यानी कोरियालिस बल, इसके कारण उत्तरी गोलार्ध में पवनें दाहिनी ओर, याद रखने के लिए देखिए उत्तर दक्षिण उ द है ना, उत्तरी गोलार्ध में दाहिनी ओर। यदि हम इसको नक्शे पर देखें इस तरह एक बनाएं, मान लीजिए ये भूमध्य विषुवत रेखा है, तो उत्तरी गोलार्ध हुआ, तो उत्तरी गोलार्ध में हवाएं जो है दाहिनी ओर घूम जाती है, लेकिन दक्षिणी गोलार्ध में हवाएं बाईं ओर घूम जाती हैं। और इसे किसका नियम कहा जाता है, है ना, इसे किसका नियम कहा जाता है? और इसे कहा जाता है फेरेल का नियम। किसका नियम? फेरेल का नियम। अगला है, भारत में जेट धाराएं कितनी ऊंचाई के ऊपर से बहती है? तो आप देखेंगे कि जेट धाराओं का मैंने चित्र डाला है इसमें, आप देखेंगे कि जेट धाराएं, पहले इसका आंसर बताते हैं, दस हज़ार मीटर, ग्यारह हज़ार मीटर, बारह हज़ार मीटर, नौ हज़ार मीटर। तो इसका सही आंसर है बारह हज़ार मीटर। अब ये थोड़ा मैप देख लीजिए। अब यहाँ देखिए मैप पर, यहाँ मैं एक पेन ले लेता हूँ, इस जगह गुजरा है ना, इस जगह, और ये इस जगह। अब देखिए है ना, तो आप यहाँ नब्बे जो लिखा वहाँ पर देखिए, वहाँ है, ये भी जेट धारा है, लेकिन वो भारत से तो नहीं गुजरी है, लेकिन उसके ठीक नीचे तिब्बत का पठार जब आपको दिख रहा होगा, वहाँ से देखिए वो हिमालय के ऊपर से गुजरी है, यानी ये बारह हजार मीटर की ऊंचाई से गुजरी है। तो ये है जेट स्ट्रीम। आप नीचे भी देखिए, आपको नीचे में भी मिलेगा, यहाँ ये देखिए, ये भी है जेट स्ट्रीम, है ना। भारत में बहने वाली जेट धारा की रफ्तार किलोमीटर प्रति घंटा में कितनी होती है? तो इसका सही ऑप्शन आप देख लीजिए पहले, ऑप्शन एक, एक सौ दस से एक सौ चौरासी, एक सौ बीस से एक सौ चौरासी, एक सौ तीस से एक सौ चौरासी, एक सौ चालीस से एक सौ चौरासी, यानी अधिकतम जो है वो एक सौ चौरासी है। लेकिन कितना से लेके हर समय एक सौ चौरासी तो बहेगा नहीं, तो ये एक सौ दस से लेकर के एक सौ चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से बहती है, तो ये भी काफ़ी रफ्तार हुआ।
थार मरुस्थल के दि, के दिन का अधिकतम तापमान कितना डिग्री सेल्सियस तक हो सकता है, अभी तक जो रिकॉर्ड किया उसके अनुसार? तो इसका सही उत्तर है 50 डिग्री सेल्सियस। मानसून शब्द का अर्थ होता है मौसम। देखिए फिर मैंने दो क्वेश्चन को एक बनाया। एक हो सकता था मानसून शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो ये होता है मौसम। यह कौन सी भाषा से लिया गया है? तो अधिकतर लोग लैटिन और या और भी कई भाषाएं उस पर जाते हैं, लेकिन यहाँ ऐसा कोई ऑप्शन है नहीं। ऑप्शन है अरबी, फारसी, अंग्रेजी, उर्दू। तो ये अरबी भाषा से लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, एक वर्ष के दौरान वायु की दिशा में ऋतु अनुसार परिवर्तन क्या कहलाता है? एक वर्ष में, ऐसा नहीं कि आज और कल हो गया, एक वर्ष के दौरान वायु की दिशा में ऋतु के अनुसार परिवर्तन क्या कहलाता है? तो इसे कहते हैं हम मॉनसून, है ना। वायु की दिशा के अनुसार, ऐसा नहीं कि ऐसे ही हो गया, इसे मॉनसून कहते हैं। एक विशाल क्षेत्र में लंबे समय अवधि में मौसम की अवस्थाओं तथा विविधताओं का कुल योग क्या कहलाता है? मान लीजिए आप देखेंगे तो भारत में आपको कई प्रकार के जलवायु मिलेंगे, है ना। ये कई एक ऐसा नहीं कि आज जलवायु चेंज हुआ कल ख़त्म हो गया, नहीं, दो महीना तीन महीना, बरसात तीन महीना है, जाड़ा तीन महीना है, गर्मी दो तीन महीना है, तो है ना। तो ये क्या कहलाता है? ये जलवायु कहलाता है। अगला और उन्नीस नंबर का सवाल है ये, रेगिस्तान की जलवायु की क्या खासियत है? तो रेगिस्तान में दिन ठंडा कभी हो ही नहीं सकता क्योंकि बालू है, वो गर्म होता है धूप के कारण। रात गर्म ये भी नहीं हो सकता है। यहाँ पर तीसरा ऑप्शन आप देखिए, दिन गर्म और रात ठंडा। बालू की एक खासियत होती है, जितनी जल्दी वो गर्मी को लेता है उतनी जल्दी गर्मी को छोड़ता भी है। तो ये आप देखेंगे तीसरा ऑप्शन हमारा सही हो गया। मैंने सभी सभी के दो तीन सवाल सेट किए हैं। अब इसलिए सेट किए कि आप यह मत सोचे कि सभी ऑप्शन है तो आंख मूंद करके सभी मार दे, आपको ऑप्शनों को ध्यान में देखना होगा। और आखिरी सवाल है कि थार मरुस्थल की रात का न्यूनतम तापमान कितना डिग्री? देखिए अधिकतम तो हमने देखा पचास डिग्री, अब न्यूनतम कितना डिग्री हो सकता है? तो ये है पंद्रह डिग्री, है ना, न्यूनतम तापमान पंद्रह डिग्री। और आज का सवाल आपके लिए, क्योंकि आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि आप कमेंट करें। तो आप कमेंट करके बताएं हमें कि मरुस्थल का जहाज़ किस जानवर को कहा जाता है। आप दिमाग लगाएं, ये कोई बहुत भारी सवाल नहीं है। मैं चाहता हूँ आप पढ़ें, आप जुड़े रहें, और ऐसे सवाल आते हैं, ऐसा नहीं कि यह हल्का सवाल है तो नहीं आता है, यह भी आते हैं।
उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। आपने वीडियो को पूरा देखा उसके लिए आपका कोटि कोटि धन्यवाद। और अगर पसंद आया वीडियो तो अपने दोस्तों में शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि इसी तरह का अच्छा अच्छा वीडियो आपको मिलता रहे। आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं जीवन सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आप इसी तरह के और वीडियो चाहते हैं या किसी और तरह के वीडियो चाहते हैं तो आप हमें ज़रूर कमेंट करें। धन्यवाद।